हलो फ्रेंट्स वागत है आपका माई चैनल पर आज मैं आपके लिए एक अलग अंदाज में नए तरीके का ऐसा नास्ते की रेस्पी लेके आई हूँ जिसे आप एक बार बना लोगे तो हमेशा बनाना पसंद करोगे यह इतना ज़़ा टेस्टी और मज़ेदार होता है कि करेंगे 100% गैरंटी के साथ करेंगे आपको आपके किचन में मिल जाएगी और इसे हम बनाएंगे एक चमबस तेल में तो फ्रेंट्स जितनी ज़्यादा यह तक जरूर देखिएगा वीडियो में कुछ भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके हमें बताना कि आपको रैस्पी कैसी लेगी तो चलिए इस मज़िदार से रैस्पी को बनाना शुरू करते हैं तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या लिया है यहाँ पर मैंने दो ग्रीन चिली लिए अगर आप लोग ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते तो आप सिर्फ एक लेना अ निकाल दिये हैं और ना जूस भी का इस्तमाल नहीं किया से टमाटर को इस तरीके से मैंने कटकर के लिया है मोटा मोटा फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे कैल्सियूम से वर्पूर्श सिम्ला मिर्ड तो यहाँ पर मैं ग्रीन वाली इस्तमाल कर नहीं आप चाहे तो यल है तो मैं से फराल निया डालनी हूँ इससे बहुत ही सुन्दर सा लुक आएगा आप इसके बाद भूना हुआ जीरा हो काले मिश्ट का पौड़र डालेंगे चोथाई चमबर और चटपटा बनानी के लिए चोथाई चमबर चाट पसाला अगर आकर पाद चाट पसाला नह पर ड्राय आमचुर पौड़र यानि कटाई का इस तवाल भी कर सकते हैं और एक चुटके हेंग डालेंगे और सारी चीजों को अच्छे से मिला के इसको दो मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि वीजिटेबल जितना भी पानी छोड़ना है छोड़ते यहां पर मैंने नम हम इसमें डालेंगे हर किचन ने मुझूद सूजी जिसको रहोज बोलते सवेल बोलते अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बाक्स में जरूर बताना और साथ ने जगा का नाम लिखना मत बुलना यहां पर मैं बारीक वाली ले रही हूं अगर आपके पास मोटी आली त प्रास्पर कर देंगे और अब इसके बार हम इसके अंदर क्या डालेंगे आई आपको बता देते तो अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मज दही जो खट्टा होना चाहिए यह देखिए दो चम्मज लिया है खट्टा दही अगर आपके पास दही खट्टा ना हो तो आप इसकी जगापे क्या कर सकते हैं चार चम्मज दही का इस्तमाल कर सकते हैं अगर खट्टा दही नहीं है नहीं तो अगर आपके पास दही ही नहीं है तो आप इसकी जगापे न बहुत important चीज जाएगी वो है हमारा oil तो यहां पर देखें नमक को हम हटा देंगे यह देखिए एक चमच हम oil डालेंगे आप घियो बटर का भी इस्तमाल कर सकते सिर्फ एक चमच जाईएगा ज्याजा मत डालिएगा और अब इसके अंदर हम add करेंगे थोड़ा सा जीरा एक स पूरा और आप इसको अच्छो पेस्ट मना लेंगे तो चलिए पेस्ट मना के लिए कर कि आतें फिर आपको दिखातें तो फ्रेंट यहां पर देखिये मैंने पी पीस लिया है पीस्ने बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है बिल्कुल स्मूस सा हमारा बैटर बन गया है यह बिल्कुल रनी सा, ज्यादा पानी का इस्तमान नहीं करना है, और ना बहुत ज़दा इसको पतला बनाना है, ना बहुत ज़दा गाड़ा, इसलिए आरहा ग्लास पानी लाला है, तो प्रेंट आप हमारी ये मज़िदासी रेस्पी कहां से देख रहे हैं, कमेंड बाक्स में कम सारान लिखना मत भूलिए, अब एक बड़े साइश का बढ़तर ले लेंगे, और उसके अंदर अपने बैटर को टास्फर करेंगे, ये देखिए कितना बढ़िया तरीके से हमारा बैटर बन गया है, तो यहाँ पर देखिए बैटर को मैंने टास्फर कर लिया है, अब मैं बैटर को चेक करने का तरीका बताऊंगे, जिससे आप जान पाएंगे कि आपका जो बैटर है बिल्कुल परफेक्ट बना है या नहीं, तो इसके लिए आप चमच को इस तरीके से बैटर के अंदर डाल के अच्छे से हिला दीजिए, दो से तीन बार और इस तरीके से देख साइड में रख देते, जब तक यह होगा, तब तक हम दूसरा काम करेंगे, तो यहाँ पर देखिए, वापस ने मैंने मिक्सिका जाल ले लिया है, वापस से साफ करके छोटा वाला ही लिया है, बड़ा वाला नहीं लिया है, ना ही मीडियम लिया है, और अब इसके बार हम धेड सारा हराधन्या, जिसको हम डंठर के साथ डालेंगे, डंठर में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट होता है, तो डंठर को निकालिएगा नहीं, अब इसमें हम डालेंगे दो ग्नीन चिली, तो मेरी स्पाइसी निया है, तो मैं दो डालनी हूँ, अगर आपको स्पाइसी ह दो लासुन की कलिया, क्योंकि मेरी बड़ी और मोटी है, तो मैंने दो डाला है, अगर आपको डालेंगे, तो आप तीन डालीएगा, अगर आप लासुन नहीं खाते तो इसकी कर सकते हैं, और एक इंच का अध्रक को मैंने चिलके के साथ लिगा है, चिलके में बहुत इछा तेस्ट होता है तो छिल्गे को निकालने की जरूरत नहीं है और आप इसके बार हम क्या डालेंगे आईए आपको बता जाते आप इसके हम डालेंगे पालक के पत्ते तो यहां पर देखिए है मैंने 10-15 से पालक के पत्ते लिए है जो soft वाले होते वैसे तो बच्चे पालक का नाम सुनते ही भाग जाते तो बच्चे हों या बड़े पालक का नाम सुटके जो भाग जाते इस रेस्ट में वो पालक भी खाएंगे और जान भी नहीं पाएंगे तो पालक में आया जाता है आयरन कैल्सियम जो आपकी हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा फायदे बंद जाले हम इसको अच्छे से पीस लेंगे तो चलिए पीस के लेकर आते हैं फिर आपको दिखाते तो यहाँ पर देखिए पालक को में ने विल्कुर अच्छे से पीस लिया है कितना बढ़े कलर आ गया है और इस तरीके से हम एक बड़े साइश के बड़तर में नहीं छोटे स स्वाल्टी होती है तो हमें इसमें जारा नमक ने जालना है सिर्फ एक से दो चुटकी नमक जाएगा थोड़ा सा भुनावर जीरा हो काली मिश का पाड़र जाएगा चौथाई चमल और चाट पड़ना जाएगा चाट वसाला अगरा के पास ना हो तो आप इसकी जिए पर ड् आप देंगे साइड में तो आप चलते हैं गैस की तरफ ऑफटाफ़ रैस्पी को बनाने के लिए काम सुरू करते हैं तो फ्रेंड आगे गैस की तरफ यहां पर देखे मैंने कराही लिए आप चाहे तो इसकी जिगा पर पैन भी ले सकते जो भी बरतर लीजेगा थोड़ा स जीरा और हाफ टीस्पून सौफ दोनों के कॉंबनेशन से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और एक इंच के अद्रग को इस तरीके से मोटा मोटा करके डाल देंगे आप चाहे तो पेस्ट भी डाल सकते और एक ग्रीन चिली और यहां पर मैंने एक मीडियम साइज का प्य प्याद लिया जिसको इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया अगर आप प्याद नहीं खाते तो इसकिप कर सकते हैं अब सारी चीजों को हम 10-15 से कंड अच्छे से भून लेंगे काला बिलकुल भी नहीं करेंगे तो यहां पर देखें सारी चीजे अच्छे से भून गई है फिसके बाद हम इसमें क्या डालेंगे हम इसमें ڈाल लेंगे दो आलू जो मैंने बॉल करके लिए है और ठंड़ा करके लिया है गरम आलू का इस तो मालू का इस्वाल लेНе करना है आप चाहें तो आलू को मैस क कर सकते हैं मैं से ग्रेट जो भी कीजिए आलू को ठंदा करके कीजिए अब आलू को हम अच्छे से भोल लेंगे 10-15 सेकेंड ताकि आलू का जितना भी मौस्चर है वो खत्म हो जाए और आलू में बहुत ही अच्छा सा सोना पना आ जाएगा और स्मोकी सा फ्लेवर आ जाएग इसलिए मैं इसको साधा ही रखोंगी तो यहां पर देखिए इस तरीके से हो गया है अब इसमें बेसिक से मसाले जाएंगे सबसे परे जाएगा थोड़ा सा टर्मरी पॉड़र नहीं हल्दी थोड़ा सा कुटा हुआ है लार्मेज क्योंकि हमने हरे भी डाला है सिर्फ चौ सबसान नहीं करती यानि पेट में दर नहीं होता है गैस नहीं बनती है और टेस्ट के कॉर्डिंग नमक डालेंगे नमक आपने टेस्ट के कॉर्डिंग डालेंगे जितना खाते उतना डाल सकते और अब हम इसको अच्छे से मिक्स करते हुए मसालों को 10-15 सेकंड ढून लें बहुत ही अच्छा सा मसाला हमारा भून गया है और आलू के साथ बिल्कुँ अच्छे से मिक्स हो गया है आप इसके बाद हम इसमें डालेंगे नास्ते की जान धेड सारा हरा धनिया हरा धनिया डालने में कंजूसी मत कीजिएगा इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट तो धन्या को वास करके फैन के नीचे रख देना जब बिलकुँ अच्छा से ड्राय हो जाए तब डालना यूकि इसके अंदर नमी नहीं होनी चाहिए नहीं तो आप इस नास्ते को श्टोर नहीं कर पाएंगे तो यहां पर देखिए आप इसको चक लीजिए अगर आपको कु जैसे ही पैन गरम होगा इसमें हम थोड़ा सा ओयल डालेंगे बस दो से तीन बूल और इसको अच्छे से गरम कर लेंगे जब ओयल हमारा गरम हो जाएगा तब हम इसमें एक चुटकी डालेंगे सोंप और एक चुटकी डालेंगे जीरा इसको चटकने देंगे जैसे ही चट को में बहुत ज़ना नहीं पकाना है बस हलका सा इसका कलर चेंज हो जाए और इसका कच्छा पर निकल जाए बस इतना पकाना है तो प्यार देखिए इस तरीके से कलर चेंज हो गई है इसके बाद हम इसमें डालेंगे डाल जो हमने चने की डाल लिया है जिसको मैंने अच्छे से कपड़े से पोच लिया है यहां पर आगर आपके पार चने की डालना तो आप इसकी ज़ब आप मसूड की डाल का वे स्टमाल कर सकते या फिर दुली हुई उदर की पर कभी इस्थमाल कर सकते हैं, यहाँ पे डाल को भी हमें दस्ते पंदा सेकर अच्छे से भोल लेना है, फिर इसके बार हम इसमें डालेंगे टमाटर, तो यहाँ पे मेरा एक छोटा सा टमाटर था, जो मैंने पूरा ले लिया है, अगर आपका बढ़ा है, तो आप सिर्फ आधा लेना, तो तमाटर को डालके 10-15 सेकर अच्छे से भोल लेंगे, तमाटर हमारे हलके से सॉफ्ट हो जाए, इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, जादा नहीं डालना है, और फिर इसके बार हम इसमें डालेंगे एक साबुत खड़ी लाल मिश, जिसको मैंने इ एक इंच का अद्रक डालेंगे, जिसको हम छिलके के साथ डालेंगे, अद्रक जरूर डालना, इससे बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा, तो सारी चीज़े अच्छे से भून गई है, आप इसको हम ठंडा करेंगे, तो चले ठंडा करने के बाद आप से मिलते हैं, तो फ्र आप सुन को हमें भूनना नहीं था, इसलिए हम बाद में डालेंगे, और एक चुटके हम इसके अंदर डालेंगे, चार्ट मसाला, यह देखिए, और आप इसमें हम डालेंगे, पानी, तीन से चार चमच, और इसको अच्छे से पीस लेंगे, तो चलिए पेष्ट बना करें तो फ्रेंड, यहाँ पे देखिए, मैंने इसको पीस लिया है, तो फ्रेंड, यहाँ पे देखिए, मैंने पीस लिया है, पीस ने विलकुल भी दिक्कत नहीं होती, अच्छे से पीस जाता है, अब इसको हम टास्क कर लेंगे, तो यहाँ पे देखिए, मैंने इसको बहुत पतला नहीं रखा है गाड़ा ही गाड़ा रखा है अब इसमें थोड़ा सा पाई डाल देंगे ताकि जो लगा हुआ है वो भी निकल जाए तो आप चाहे तो इसको ऐसे भी इंजुआ कर सकते लेकिन मैं इसके पर लगाऊंगी तड़का जिससे जो इसका लुक है वो भी बढ जाएगा टेस्ट भी बढ़ जाएगा और इसकी सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी यानि ये चट्नी दसे पंदा दिन के बाद चटनी का लुक है वो भी कितना बढ़िया हो गया है और चटनी की सेल्फ लाइफ भी बढ़ गई है और चटनी आपकी 10 से 15 दिन तक विल्कुल भी खराब नहीं होगी जाहे आप प्रिज में रखिए जाहे बाहर रखिए और इस चटनी के साथ आप कोई भी नास्ता स सुझी लोड़ा यह देखिए और इसमें हम थोड़ा से पाई डाल देंगे इससे क्या होगा हमारा नास्ता बहुत अच्छा सा पुला पुला सा बनेका और इसको अच्छा से मिक्स कर देंगे हलके हलके आतों से यहां पर देखिए जो पालक वाला मिश्रून था यह विल्कुर अच्छे से देखिए हो गया है अब इसमें हम क्या करेंगे इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे चार चमद तक सूजी का बैटर यह देखिए और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे तो यहां पर जिवाले चममत से मिक्स करेंगे लगड़ी के चममत से मिक्स नहीं हो पा रहा है और देखेंगे आप मिक्स करते जाएंगे तो इसका जो कलर है कितना प्यारा आ गया है तो आप इसमें बेकिंग सोडा या बेकिंग पॉड़र तभी डालें जब आपको नास्था बनाना हो, आप बैटर बना के पुरी रात रह सकते, सुबा फटा पर निकाल के नास्था बना सकते, तो यहाँ पे देखें इस तरीके से यह हो गया है, यह भी रेड़ी, यहाँ पे देखिए जो वेजिटेवल थी वो भी सारे फ्रेवर इसके अंदर समा गए है मसाली के विल्कु अच्छे से हो गई है रेडी आप चलते अपने नास्ते को बनाने की तरफ फ्रेंड आ गया है गैस की तरफ यहां पर देखिए मैंने एक पैन लिया है आप चाहे तो इसकी जग करेंगे हथ इली को ऊपर रखेंगे अगर आपको गर्माहट मैसुस हो रही है ठोबच यहीं तेल गरम हो चुका है जब तेल गरम हो जाएगा तो एक बार गयास के फ्लेम को इस तरीके से मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर ही अपने नास्ते को बनाएंगे बैटर को एक बार अच्छे से फेट लेंगे क्योंकि सूजी नीचे बैठ जाती है और एक चमज बैटर लेके इस तरीके से बिल्कुल बीचों बीच में डालेंगे फिर इसके बाद हम इसके उपर क्या डालेंगे हम इसके उपर थोड़ी सी वेजिस डालेंगे देखें इस तरीके से यहाँ पर वेजिस आपने हिसाब से डाल सकते ज्यादा या कम जैसी आपको पसंदो तो देखे इस तरीके से मैंने डाल दिया है अब जो हमारा आलू अला था मसाला वो भी हम इसके उपड़ डालेंगे और इस तरीके से हम इसको इसके अंदर प्रेस कर देंगे जिससे क्या होगा कि ये बिल्कूर अच्छे से सके अंदर सेट हो जाएगा तो जैसे जैसे मैं कर रही उसी तरीके से आप करेंगे तो आपका रिजल्ट बहुत ही अच्छा हैगा ये देखे आलो अला मसाला भी मैंने अच्छा से लगा दिया है इस तरीके से चाओ तरफ फेला के और अब इसके बाद हम इस पर डालेंगे केचप तो ये मेरा होमेड केचप है अगर आपको इसकी रेस्पी चाहिए तो कमेंट बाक्स पर कमेंट करना आपके साथ सेयर करेंगे ये बच्चों को केचप बहुत जड़ा पसंद होता है इसलिए डाल देंगे थोड़ा सा और केचप डालने के बाद अब इसके उपर हम डालेंगे थोड़ी सी मेय जो मेरी घर की वनी है अगर आपको इसकी रेस्पी चाहिए तो कमेंट बाक्स कमेंट करना मैं आपके साथ सेयर करूंगी इस तरीके से डाल देंगे और यहां पर हम नाइफ से इसको उपर कर देंगे युकि यह थोड़ी सी गिर गई है और नाइफ से आपको इस तरीके से म मियोनी को फैला देना है यह देखिए इस तरीके से हमने मियो को फैला दिया है थोड़ी सी विजिटेवल वापस से डालेंगे आप चाहे तो इसकी जवाप एक चीज भी डाल सकते लेकिन मुझे चीज उतनी पसंद नहीं है इतलिए मैंने मियो डाली है और आप इसको हम धीमी क्रिट हो चुका है यह बिल्कुँ अच्छे से सिग गया है यह देखिए विल्कु अच्छे से डन हो गया इसको हम एक पलेट में निकाल लेंगे कि रेकिक सीवाफ महिं और पइल जैंग हम पनाइगे तो देखिए इस तरीके से डालना है इसका जो साइज है वो आपको बहुत ज़दा बड़ा नहीं रखना है और यहाँ पर इसको हम सेट हो जाने देंगे और इसका जो शेफ है वो हम परफेक्ट कर लेंगे इस तरीके से उसी साइज का बराना है जैसा हमारा पहले वाला था कि देखिए इस तरीके से हमने इसको बड़िया सा शेफ दे दिया है वापस से और आप हम इसके अंदर क्या डालेंगे अपनी विजिटेवर डालेंगे देखिए बैटर डालके मैंने 10 सेकंड पका लिया है 10 सेकंड में यह हलका सा सेट होना शुरू हो जाता है तो आप इसके ओपर हम विजिटेवर डालेंगे और अब इसके ओपर हम क्या डालेंगे, आई आपको बता देते हैं, तो अब इसमें हम डालेंगे पीजा सॉस, इसको हम डाल गे इस तरीके से फिला लेंगे, अगर आपको होममेट पीजा सॉस की रेस्पी चाहिए, तो कमेंट बॉक्स मे कमेंट करना मैं आपके साथ सेयर तो आप इसकी जगह पर क्या डाल सकते आप इसकी जगह पर हरी चटनी भी डाल सकते और हम पर आलू का मसाला इसके उपर इस तरीके से फैला देंगे तो यहाँ पर यह काम आपको 10 सेकंड बाद ही करना है वरना क्या होगा यह चिपकेगा नहीं आपस में यह देखिए इस तरीके से हम फैला लेंगे यह वाला भी आलू हम इसकी को पर रख देते हैं इसके बाद हम क्या करेंगे हम इसके उपर वापस से विजितेवर ला देंगे थोड़ी सी तो यह रेस्पी बहुत ज़र्दा हेल्दी होने के साथ साथ काफिट कम टाइमें बन जा यसके उपर हम यह नहीं लगाएंगे और इसको भी हम 2 सिकेंट नहीं सिर्फ 2 मिनट धीमी धीमी आशंच चे पकाएंगे और दो मिनट में अच्छे से कुक हो जाएगा तो जिसलिए दो मिनट के बाद आपसे मिलते हैं तो फ्रेंट 2 मिनट हो चुका इसको पकते हुए service म 6 ज़क गया है अब इसको निकाल लेंगे प्लेट में रख लेंगे और अब वापत से 2-3 बूर लालेंगे बस काफी इतना सा और इसको हम फैला लेंगे वापत से पैन में और यहां पर अब अपने बैटरों को पेट लेंगे अच्छे से क्योंकि नीचे बैठ जाता है और एक चम्मज भर के इस तरीके से डालेंगे और इसको हलका सा फैला लेंगे यहां पर आपको खयाल यह रखना है कि इसे बहुत ज़रा मोटा नहीं बनाना है और बहुत ज़रा पतला नहीं बनाना है नहीं तो यह कुख होने में बहुत ही ज़रा टाइम लगाएगा तो मैं पतले पतले बना रही तो दो मिनट में बन जा हरें और यहां पर जैसे यह हमारा 10 सेकंड हो जाएगा और इस तरीके से इसके Sanio में बबल अना शुरू हो जाएंगे तो यहां पर हलके लके से बबल अना शुरू हो गया है आपको दीख रहा है नहीं तो आलू आपने हिसाफ से रह सकते हैं थोड़ा सा अलू अच्छे से भरेंगे तो खाने मज़ा आएगा और आपका पेट भी अच्छे से फुल होगा लेकिन बेट बिल्कुर ही नहीं बढ़ेगा यूकि हम इसे सूजी से बनाए हैं बहुत ज़्यादा है और इसमें जो यह देखे इस तरीके से और आप हम इसके उपर मियोनी डाल देंगे इस तरीके से, यह मेरी homemade है, यह vegetarian वाली है, इसमें एग हमने नहीं डालाए, अगर आपके पास ना हो, घर में बनी वाली, तो आप market वाली भी ले सकते हैं, लेकिन उसमें एग होता है, अगर आप एग खाते हैं, तो जरूर डाल भी सकते हैं, नहीं खाते हैं, तो उसको avoid कीजि अगर आपको इसकी recipe चाहिए, तो comment box पर comment करना, आपके साथ सेयर करेंगे, थोड़ी सी vegetable वापस से, आप चाहिए तो पनीर को ग्रेट करके डाल सकते हैं, या फिर आप इसमें cheese भी डाल सकते हैं, और इसको भी 2 मिनट पका लेंगे, यहाँ पे हम cover नहीं करेंगे, क्योंकि हम अगर आपको soft लिए तो आप cover कर सकते हैं, तो चलिए दो मिनट के बाद इससे check करेंगे, तो फ्रेंट दो मिनट हो चुका है, इसको पकते वे, चलिए आप इसको निकाल लेते हैं, यह देखे कितना खुबसूरत सा लग रहा है, अब चलिए इसको सबकर के आपको इसका फा होएं, तो फ्रेंट देखिए इस तरीके से हमारा खुबसूरत सा प्यारा सा नास्ता बनके रेडी हो चुका है, जो देखने में इतना खुबसूरत लग रहा है, तो समझ लीजे खाने में कितना जाए टेश्टी लगेगा, यहाँ पर आप चाहे तो इसको ऐसे भी खा सकते लेकिन मैं इसको सर्फ करूंगी, बहुत ही बड़ी हा तरीके से, उससे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ, कितना जादा सॉफ्ट बना है, और यह देखिए कितने अच्छे से कुख होगा है, कितना जदा क्रिस्पी है, क्रिस्पी होने के साथ साथ बिलकूँ सॉफ्ट ह प्लफी बना है, यहाँ पर इसको हम सर्फ करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर हम एक ले लेंगे यह और इसके उपर आराम से अपना यह रख देंगे, यह देखिए, पीच में हम रख देंगे पालक वाला जिससे बहुत ही सुन्दा सा लुकाएगा, और अब इसके उप लग रहा है, इस तरीके से आप बच्चों को काटके देंगे, तो उनको खाने में भी आसानी होगी, और आपको उनको टिफिन वाक्स में देने में भी आसानी होगी, तो यह नास्ता बहुत ज़र्दा हेल्दी होने के साथ साथ बच्चों का फेवरेट नास्ता बन जाएग तो वैसे तो पालक खाते नहीं, सबजी खाते नहीं तो इस तरीके सबरा सकते, तो चलिए इसको सब्प करते, तो फ्रेंड बनकर रेडि हो चुका है हमारा बहुत ही जड़ा चाड़ा सा कुर्फुला सा कराज सा जो बहुत ज़्या टेस्टी होने के साथ थेल्दी भी है, दे के साथ बता रहे हैं चटनी जरूर बनाएंगे आप इससे बच्छों के टिफिन बॉक्स में पतिके लेंच बॉक्स नि दे सकते अगर आप डाइटिंग कर रहे हैं तो इस रेस्पी को जरूर ट्राइएंगे तो रोज रोज सब्जी रोटी बता रहे हैं जंजर से आजादी पाना चाते तो इस रेस्पी को जरूर ट्राइएंगा रेस्पी में कुछ भी अच्छा लेगे तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक हमाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना साथ ही नॉट्पी के सकते हैं जिसे हमने बिना प्लेट के बनाया है तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में मुझसे तो वेटे ही हो रहा है मैं जारे नज्यॉय करने लव यू आल बैंट टेक केर